हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Nippon India power and infra fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो Nippon India power and infra fund direct growth है, इसने पिछले छः महीने, एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि Nippon India power and infra fund direct growth का क्या फंडामेंटल है, क्या अभी हम लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और वो स्टॉक जो है किस सेक्टर पे है, ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसका रिटर्न के ऊपर में। तो पिछला छः महीने में जिसने रिटर्न दिया है वो बत्तीस पॉइंट सात नौ परसेंट का रिटर्न है। बात करें हम लोग एक साल का रिटर्न की, तो एक साल में जो रिटर्न है वो सड़सठ पॉइंट छः आठ परसेंट का रिटर्न है। तीन साल की यदि हम लोग रिटर्न की बात कर लेते हैं तो तीन साल में उनचालीस पॉइंट पाँच दो परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल की रिटर्न की बात कर लेते हैं तो पाँच साल में छब्बीस पॉइंट छः तीन परसेंट का रिटर्न है। और एनुअल रिटर्न की यदि हम लोग बात कर लेते हैं तो एनुअल रिटर्न है पंद्रह पॉइंट सात सात परसेंट का। ये तो हम लोगों ने अभी देखा सबसे पहले इसका रिटर्न। अब बात कर लेते हैं हम लोग इसकी एनएवी के ऊपर में। तो आज की डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है तीन सौ पाँच रुपया पाँच पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये three star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप वन हंड्रेड लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है चौंतीस सौ साठ करोड़ का। अब हम लोग रिटर्न कैलकुलेटर देखते हैं। रिटर्न कैलकुलेटर पे देखेंगे, यदि आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ का एसआईपी किए हुए थे तो पिछले एक साल, तीन साल और पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता है। तो बात करें एक साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता साठ हज़ार रुपया, आपको मिलता तिहत्तर हज़ार सात सौ अस्सी रुपया। तीन साल की बात कर लेते हैं तो तीन साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलता दो लाख चौरासी हज़ार चार सौ तैंतीस रुपया। पाँच साल की यदि हम लोग बात कर लेते हैं तो पाँच साल में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता छः लाख सत्रह हज़ार छः सौ नौ रुपया। अब बात करें यदि हम लोग वन टाइम इसमें इन्वेस्टमेंट करते करते, मान लीजिए आपने एक लाख रुपया एक बार इस म्यूचुअल फंड के अंदर डाल दिया होता तो एक साल में जो आपको रिटर्न मिलता वो मिलता एक लाख का एक लाख सड़सठ हज़ार छः सौ अस्सी रुपया। तीन साल में आपका जो एक लाख रुपया है वो दो लाख इकहत्तर हज़ार पाँच सौ सतासी बन जाता और पाँच साल में जो आपका एक लाख रुपया है वो तीन लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे रुपया हो जाता। अब हम लोग होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो इकतालीस स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन की बात करते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है।
लर्सन एंड टर्बो लिमिटेड जो कि कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र पे है, रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र पे है, एनटीपीसी लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र पे है, बॉस लिमिटेड जो कि ऑटोमोबाइल्स के क्षेत्र में है, अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड जो कि कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में है, भारती एयरटेल लिमिटेड जो कि कम्युनिकेशन के क्षेत्र में है, कैनियस टेक्नोलॉजी इंडिया लिमिटेड जो कि कैपिटल गुड्स के अंदर आती है, container corporation of India limited जो कि सर्विस के अंदर है, एनएलसी इंडिया लिमिटेड जो कि एनर्जी के क्षेत्र में है और साइंट डीएलएम लिमिटेड जो कि कैपिटल गुड्स के अंदर आती है। तो इतने सारे इसके टॉप टेन स्टॉक है। और ऐसे इस म्यूचुअल फंड के अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो 41 स्टॉक लिस्टेड है। अब हम लोग बात करते हैं इसकी होल्डिंग एनालिसिस के ऊपर में। तो इक्विटी पे जो है वो तिरानवे पॉइंट आठ परसेंट है और कैश पे छः पॉइंट दो परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि हम लोग सेक्टर वाइज देखते हैं तो एनर्जी के क्षेत्र में जो है वो पच्चीस पॉइंट सात है, कैपिटल गुड्स में पच्चीस पॉइंट तीन है, कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में तेईस पॉइंट दो है, अदर्स पे सात पॉइंट तीन है, कम्युनिकेशन में सात परसेंट है, ऑटोमोबाइल्स पे छः पॉइंट पाँच परसेंट है और सर्विस पे पाँच परसेंट है। ये तो देखा अभी हम लोग इसका इक्विटी सेक्टर वाइज। अब हम लोग इसकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात कर लेते हैं। यदि आप first time minimum investment start करना चाहते हैं तो पाँच हज़ार से स्टार्ट कर सकते हैं। सेकंड टाइम इन्वेस्टमेंट आप एक हज़ार भी दे सकते हैं। मिनिमम एसआईपी जो सेट किया गया है वो सौ रुपया का इसमें सेट किया गया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर में। तो एक साल का जो फंड रिटर्न है वो सड़सठ पॉइंट सात है, तीन साल में उनचालीस पॉइंट पाँच है, पाँच साल में छब्बीस पॉइंट छः है और ऑल टाइम एनुअल पंद्रह पॉइंट आठ है। और इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में बावन पॉइंट वन रहता है, तीन साल में चौंतीस पॉइंट एक, पाँच साल में तेईस पॉइंट सात और ऑल टाइम डाटा अभी अवेलेबल नहीं है। रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखें तो एक साल में पहले नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में चौथे नंबर पे रैंक करता है और पाँच साल में ये पाँचवें नंबर पे रैंक करता है। अब इसके आसपास यदि हम लोग सिमिलर फंड्स देखें तो इसके आसपास जो सिमिलर फंड्स है वो है quant infrastructure fund direct growth, Kotak infrastructure and economic reform fund direct growth, SBI commercial opportunity fund direct plan growth, Sundaram financial service opportunity fund direct growth, SBI health care opportunity fund direct plan growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। अब हम लोग इसकी एक्सपेंसिव रेशियो की बात कर लेते हैं तो इसका जो एक्सपेंसिव रेशियो है वो है 1.26 का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक मंथ के अंदर निकाल लेते हैं तो एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। स्टम्प ड्यूटी की बात कर लेते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग इसकी फंड मैनेजर की बात कर लेते हैं तो इसका जो फंड मैनेजर है वो है संजय दोषी, जो कि जनवरी 2017 से प्रेजेंट है। अब हम लोग इसकी fund house and investment object देखते हैं तो ये टोटल असिस्ट में India में छः नंबर पे रैंक करता है। ये जो म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था, ये स्टार्ट हुआ था 30 जून उन्नीस सौ पंचानवे को और टोटल एयूएम यानी कि टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख छियानवे हज़ार आठ सौ पचहत्तर करोड़ का। अब इसके बारे में हम लोग कुछ और डिटेल्स में देखते हैं इस म्यूचुअल फंड के बारे में। तो Nippon India power and infra fund direct growth जो है एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया था nippon india mutual fund के तरफ से। इसमें जो इन्वेस्टिंग स्टार्ट हुआ था, यानी कि ये जो स्टार्ट हुआ था म्यूचुअल फंड, वो स्टार्ट हुआ था 30 जून उन्नीस सौ पंचानवे को और संजय दोषी जो है वो अभी करंट फंड मैनेजर है Nippon India power and infra fund direct growth का। ये जो फंड है टोटल अभी आज के रेट में असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख छियानवे हज़ार आठ सौ पचहत्तर करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी तीन सौ पाँच रुपया पाँच पैसा है। अब हम लोग इसके बारे में कुछ और बेसिक नॉलेज लेते हैं। तो Nippon India infra fund direct growth जो है ये very high risk mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हज़ार का सेट किया गया है और एक महीने के अंदर यदि आप अपना पैसा निकालते हैं तो एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ कंप्लीट डिस्कस किया Nippon India power and infra fund direct growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट कोई इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।